आइए अब हम क्रिस्टल क्षेत्र विपाटन तथा उसको प्रभावित करने वाले कारकों के विषय में और अच्छी तरह से जानते हैं। जैसा कि हमने जाना, जब समान ऊर्जा वाले डी कक्षकों का लिगंड की एक निश्चित ज्यामितीय स्थिति की वजह से दो समुच्चयों में विपाटन हो जाता है, उसे हम क्रिस्टल क्षेत्र विपाटन या क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग कहते हैं। जैसे कि हम जानते हैं, जब धातु परमाणु उदासीन अवस्था या फ्री अवस्था में होती है तो उस समय इसके सभी डी ऑर्बिटलों की ऊर्जा समान होती है। लेकिन जब धातु कॉम्प्लेक्स का निर्माण करती है तब यह लिगंड के लिगंड क्षेत्र में आ जाती है। और हम यहाँ जानते हैं कि लिगंड के जो इलेक्ट्रॉन पेयर्स हैं तथा डी ऑर्बिटल के जो इलेक्ट्रॉन्स हैं, इनके बीच प्रतिकर्षण होता है। जब जब कॉम्प्लेक्स निर्माण के समय लिगंड का धातु परमाणु से काफ़ी दूरी पर होता है तो उस समय डी ऑर्बिटलों की ऊर्जा में समान रूप से बढ़ती है, क्योंकि इनमें समान प्रतिकर्षण होता है। और इस स्थिति में यहाँ पर जो ऊर्जा होती है उसे हम बेरी सेंटर या औसत ऊर्जा जानते हैं, कहते हैं। इसके बाद हम देखें कि जब लिगंड केंद्रीय धातु परमाणु के के चारों ओर एक निश्चित ज्यामितीय स्थिति पर उपस्थित हो जाता है, उस समय यह दो संभावना हो सकती हैं। यदि यहाँ पर लिगंड के ऑर्बिटल्स या तथा केंद्रीय धातु परमाणु के जो ऑर्बिटल्स हैं दोनों एक ही एक्सिस पर होते हैं, एक दूसरे के आमने-सामने होते हैं, तो इस स्थिति में यहाँ पर रिपल्सन ज़्यादा होता है, प्रतिकर्षण ज़्यादा होता है तथा ऑर्बिटलों की ऊर्जा में ज़्यादा वृद्धि होती है। और यदि लिगंड्स एक्सिस पर होते हैं तथा डी ऑर्बिटल्स के लोब्स एक्सिस के मध्य पर होते हैं, यानी कि दोनों आमने-सामने नहीं होते हैं, इस स्थिति में और रिपल्सन की सीमा कम होती है और ऑर्बिटलों की ऊर्जा में कम वृद्धि होती है या उनकी ऊर्जा कम हो जाती है। जो बेरी सेंटर है उसकी तुलना में उनकी ऊर्जा कम हो जाती है। तो इस स्थिति में हम देखें कि यहाँ पर अलग-अलग जो संकुल होते हैं या जो ज्यामितीय संरचना होती है, जैसे कि अष्टफल की संरचना। अष्टफल की संरचना में हम जानते हैं कि जो डी ऑर्बिटल होते हैं उसमें ये सभी प्लेन पर, एक्सिस पर उपस्थित होते हैं। और यहाँ पर हम देखें तथा लिगेंड भी यहाँ पर जो ऑक्टाहेड्रल है उसके वर्टिक्स पर, किनारों पर स्थित होते हैं। तो इस स्थिति में ये जो लिगेंड्स हैं वह एक्सिस पर उपस्थित जो ऑर्बिटल के लोब्स हैं उनको बहुत ज़्यादा प्रतिकर्षित करते हैं। और इस स्थिति में हम देखेंगे कि जब ऑक्टाहेड्रल स्थिति होगी, कंपाउंड होगा, तो उस समय डी एक्स स्क्वायर वाई का स्क्वायर और डी जेड स्क्वायर, इनकी ऊर्जा, क्योंकि ये एक्सिस पर होते हैं तो इनकी ऊर्जा में वृद्धि हो जाती है। या इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जो ई जी सेट है ऑर्बिटलों का, डी ऑर्बिटलों का, ई जी ऑर्बिटलों का सेट है, उनकी ऊर्जा बढ़ जाती है तथा जो टी टू जी ऑर्बिटलों के सेट हैं जो कि एक्सिस के मध्य पर उपस्थित होते हैं, यानी कि D X Y, D X Z तथा डी वाई जेड, इनकी ऊर्जा जो औसत बेरी सेंटर है उसकी ऊर्जा से नीचे हो जाती है। और इस तरह से यहाँ पर जो ऊर्जा का अंतर होता है ईजी सेट तथा टी टू जी सेट, इन दोनों की ऊर्जा के बीच का जो अंतर होता है उसे हम डेल्टा के द्वारा प्रदर्शित करते हैं और इसे हम क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी कहते हैं। एक और यहाँ पर ऑर्बिट्रेरी पैरामीटर होता है जिसे हम डी क्यू के द्वारा प्रदर्शित करते हैं। तो जो स्प्लिटिंग एनर्जी है उसे हम इसके द्वारा भी प्रदर्शित करते हैं। तथा कैलकुलेशन के आधार पर यह देखा गया है कि यह जो टी टू जी और ई जी इन दोनों के बीच जो ऊर्जा का अंतर होता है वह टेन डी क्यू के समतुल्य होता है। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो टी टू जी, यदि हम ऑक्टाहेड्रल की बात कर रहे हैं तो जो टी टू जी सेट है उसकी ऊर्जा बेरी सेंटर से नीचे चली गई है और कैलकुलेशन के आधार पर यह देखा गया है कि इसकी जो ऊर्जा होती है यह two by five delta octahedral के समतुल्य होती है। यानी कि जो नीचे वाले टी टू जी सेट होते हैं उनकी जो ऊर्जा होती है उसमें से two by five delta octahedral या हम इसे कह सकते हैं जीरो पॉइंट फोर डेल्टा ऑक्टाहेड्रल के बराबर नीचे चली जाती है। और दूसरी ओर यदि हम ईजी सेट की बात करें तो यह बेरी सेंटर से three by five delta octahedral के बराबर यह ऊर्जा इनकी, इनमें बढ़ोतरी हो जाती है। तो इस प्रकार यदि हम देखें कि यदि इसी संकुल में इलेक्ट्रॉन टी टू जी जो ऑर्बिटल्स हैं उनको ऑक्यूपाई करता है, वहाँ पर स्थान ग्रहण करता है, तो वह क्योंकि इसकी ऊर्जा कम है, बेरीसेंटर से कम है, उसकी जो डी ऑर्बिटलों की औसत ऊर्जा है उससे ऊर्जा कम हो गई है, तो वह जितना ये अंतर है यानी कि जीरो पॉइंट फोर डेल्टा ऑक्टाहेड्रल इतनी ऊर्जा के बराबर उस कॉम्प्लेक्स को स्थायित्व प्रदान करता है। तो इस तरह से यह यहाँ पर स्टेबलाइजिंग एनर्जी कहलाएगी। और दूसरी ओर यदि हम ऊपर की बात करें तो यहाँ पर यदि कोई इलेक्ट्रॉन ईजी सेट में, ईजी ऑर्बिटलों में स्थान प्राप्त करता है तो वह कॉम्प्लेक्स को 0.6 डेल्टा ऑक्टाहेड्रल ऊर्जा के बराबर अस्थायित्व देता है। तो इस प्रकार हम कहें कि यदि टी टू जी ऑर्बिटल्स में इलेक्ट्रॉनों की संख्या जितनी ज़्यादा होगी तो प्रति इलेक्ट्रॉन 0.4 डेल्टा ऑक्टाहेड्रल के बराबर उसे स्थायित्व प्राप्त होगा। और इस तरह से हम देखें कि विभिन्न जो ऑर्बिटल्स होंगे या विभिन्न संकुल होंगे उनमें इलेक्ट्रॉन टी टू में उपस्थित हैं या फिर ईजी में उपस्थित हैं। इसके आधार पर हम इलेक्ट्रॉनों के स्थायित्व की तुलना कर सकते हैं तथा इनके स्थायित्व की जो एनर्जी है यानी कि क्रिस्टल फील्ड स्टेबलाइजिंग एनर्जी का मात्रात्मक रूप से गणना कर सकते हैं, जो कि वैलेंस बॉन्ड थ्योरी के द्वारा संभव नहीं था। इसके अलावा हम देखते हैं कि जो क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी है उसे बहुत सारी चीज़ें जैसे कि धातु आयन की प्रकृति, लिगंड की प्रकृति, धातु आयन की ऑक्सीकरण अवस्था तथा कॉम्प्लेक्स की प्रकृति, ये सभी चीज़ें इसे प्रभावित करती हैं। सबसे पहले हम जानते हैं कि धातु आयन की प्रकृति किस प्रकार क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी को प्रभावित करती है। तो यह देखा गया है कि जो वो हम जानते हैं कि संक्रमण धातुएं ही कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का निर्माण करती हैं और ये देखा गया है कि डी ब्लॉक एलिमेंट्स होते हैं उसमें थ्री डी जो श्रेणी के सदस्य होते हैं जो कि स्कैंडियम, टिटेनियम से शुरू होकर जिंक तक आते हैं, तो इनकी जो इनके लिए क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी का मान कम होता है। और जैसे जैसे हम ग्रुप में नीचे की तरफ बढ़ते हैं उन धातुओं के लिए फोर डी श्रेणी तथा फाइव डी श्रेणी में आने वाली धातुओं के लिए क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी का मान ज़्यादा होता है।
इसी तरह से देखा गया है कि जो भारी धातुएं होती हैं उनकी क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी का मान ज़्यादा होता है, जबकि हल्की धातुओं के लिए इनका मान कम होता है। जैसे हम कॉपर और सिल्वर की तुलना करें तो कॉपर वाले जो संकुल होंगे उसमें क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी का मान कम होगा, जबकि सिल्वर का जो कॉम्प्लेक्स कंपाउंड होगा उसके लिए क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी जो ऑर्बिटलों का गैप है, जो टी टू जी और ई जी ऑर्बिटलों की एनर्जी का गैप है वो ज़्यादा होता है। दूसरी ओर हम देखें कि केंद्रीय धातु परमाणु की ऑक्सीकरण अवस्था ये भी क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी को प्रभावित करती है। यह देखा गया है कि जो क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी होती है वह केंद्रीय धातु परमाणु की ऑक्सीकरण संख्या के समानुपाती होती है। यदि ऑक्सीकरण संख्या ज़्यादा है तो समान लिगंड वाले कॉम्प्लेक्स होने पर भी उसके लिए जो ऑक्सीकरण अधिक संख्या रखती है उस धातु के लिए क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी का मान ज़्यादा होता है। जैसे कि हम यहाँ पर उदाहरण ले सकते हैं हेक्सासाइनो फेरेट फोर माइनस आयन, और दूसरा उदाहरण हम ले सकते हैं हेक्सासाइनो फेरेट थ्री माइनस आयन। यहाँ पर जो कॉम्प्लेक्स में फोर माइनस आयन है वहाँ पर हम जानते हैं कि जो आयरन की ऑक्सीकरण अवस्था है वह प्लस टू है, जबकि जो कॉम्प्लेक्स में थ्री माइनस चार दिख रहा है यहाँ पर हम देखें कि आयरन की ऑक्सीकरण अवस्था प्लस थ्री है। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि जो प्लस थ्री कॉम्प्लेक्स है जिसमें कि आयरन की ऑक्सीकरण अवस्था प्लस थ्री है, उसमें जो क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी होगी, यानी कि जो टी टू जी और ई जी के बीच जो गैप होगा वो ज़्यादा होता है। इसी तरह से विभिन्न धातुओं की उनकी बढ़ती हुई ऑक्सीकरण संख्या के आधार पर स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज बनाई गई है। ये जो स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज होती है वह विभिन्न लिगेंड्स तथा विभिन्न धातुओं के बने हुए भिन्न-भिन्न कॉम्प्लेक्स कंपाउंड की एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम के आधार पर बनाई जाती है और यह जिस इसे प्रायोगिक तथ्यों के आधार पर निर्धारित किया जाता है। यहाँ पर हम देखें कि जैसे कि एम एन टू प्लस है, इसके लिए जो क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी है उसका मान कम होगा, उससे अधिक होगा निकल टू प्लस के लिए, उससे अधिक कोबाल्ट टू प्लस, फिर आयरन टू प्लस के लिए उससे अधिक होगा, वेनेडियम टू प्लस, फिर उससे अधिक होगा एफ ई थ्री प्लस। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं एफ ई टू प्लस के लिए इसका मान कम है, जबकि एफ ई थ्री प्लस को सीरीज में दाईं ओर स्थान दिया गया है तो इसका मान इसके लिए ज़्यादा होता है।
एक इसी तरह से यह भी देखा जाता है कि जो प्राय प्लैटिनम टू प्लस और पैलेडियम टू प्लस होते हैं, यानी कि जो फोर डी और फाइव डी के जो सदस्य होते हैं उनके लिए प्रायः जो सभी लिगेंड स्ट्रॉन्ग फ़ील्ड लिगेंड की तरह कार्य करते हैं। इसके बाद हम देखते हैं क्रिस्टल फ़ील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी को प्रभावित करने वाला जो अगला कारक है, वह है लिगेंड की प्रकृति। प्रायः यह जो स्ट्रॉन्ग फ़ील्ड लिगेंड होते हैं, उनके लिए क्रिस्टल फ़ील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी का मान अधिक होता है तथा जो वीक फ़ील्ड लिगेंड होते हैं, उनके लिए क्रिस्टल फ़ील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी का मान कम होता है। हम जानते हैं कि जो स्ट्रॉन्ग फ़ील्ड लिगेंड होते हैं स्ट्रॉन्ग फ़ील्ड लिगेंड उन्हें कहा जाता है जो कि आसानी से इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट कर सकते हैं तथा केंद्रीय धातु परमाणु के साथ मज़बूत बंध बनाते हैं। और यह देखा गया है कि जो लिंग जो लिगेंड होते हैं उनकी प्रकृति वो स्ट्रांग फ़ील्ड होंगे या वो वीक फ़ील्ड होगा या उसमें उपस्थित जो डोनर एटम होते हैं उनकी प्रकृति पर निर्भर करता है। जैसे कि यहाँ पर जो कार्बन जिसमें डोनर एटम के रूप में होता है वो सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फ़ील्ड लिगेंड होते हैं। उसके बाद आते हैं जिसमें नाइट्रोजन डोनर एटम होता है वो उससे कम स्ट्रांग होते हैं। इसी तरह से जिसमें ऑक्सीजन होता है वो उससे कम होते हैं और उससे भी कम या कह कहें हम जो वीक फ़ील्ड लिगेंड के अंतर्गत आएँगे वो होते हैं हैलोजन। इसका कारण यह है कि जैसा कि हम जानते हैं हैलोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे अधिक होती है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी अधिक होने की वजह से इसकी प्रवृत्ति इलेक्ट्रॉनों को खींचकर अपनी ओर आकर्षित करने की होती है, जबकि जो लिगेंड है उसका काम है, जो स्ट्रॉन्ग फ़ील्ड लिगेंड होगा उसका काम होगा वह कितनी आसानी से इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सकता है, यानी कि जो हैलोजन है उनकी प्रवृत्ति आसानी से इलेक्ट्रॉन डोनेट करने की नहीं होती है और यही वजह होती है कि ये वीक फ़ील्ड लिगेंड कहलाते हैं। जबकि हम देखें जो कार्बन है उनकी सभी की में देखें तो कार्बन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे कम होती है, यानी कि ये आसानी से इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट कर सकता है तथा केंद्रीय धातु परमाणु के साथ स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बना सकता है। तो इस आधार पर भी लिगेंड्स की भी स्पेक्ट्रो केमिकल सीरीज बनी हुई है, जिसके अंतर्गत जो वीक फ़ील्ड लिगेंड है उन्हें बाईं ओर रखा जाता है और क्रम में, तथा जो स्ट्रॉन्ग फ़ील्ड लिगेंड है उन्हें क्रम में दाईं ओर रखा जाता है। ये जैसे कि यहाँ पर हम देख सकते हैं जो बढ़ते हुए क्रम में यदि हम लिगेंड के आ, के को देखें तो यहाँ पर हम देखेंगे कि सबसे पीछे जो आ रहा है वह है आयोडाइडो, उसके बाद है ब्रोमिडो, फिर उसके बाद है थायोसाइनेटो, फिर क्लोरिडो, सल्फाइडो, नाइट्रेट, इसके बाद फ्लोरिडो, हाइड्रोक्सीडो तथा उससे आगे आ रहा है यहाँ पर एसीटेटो और उसके बाद है ऑक्सिलेटो तथा उसके बाद आ रहा है यहाँ पर जल, यानी कि जल के पहले बाहर बाईं ओर आने वाले जो लिगेंड्स हैं वे वीक फील्ड लिगेंड्स हैं तथा इसके बाद आने वाले जो लिगेंड्स हैं जैसे आइसोथायोसाइनेटो जहाँ पर नाइट्रोजन डोनर एटम की तरह है। इसके बाद आते हैं एमीन तथा उसके बाद है पेरिडीन। फिर उसके बाद आगे, आगे आते हैं इस इनका क्रम है, ऑर्डर है इथिलीन डाइएमीन, उसके बाद है बाइपिरिडीन, उससे आगे आते हैं यहाँ पर नाइट, नाइट्रो तथा उसके आगे है यहाँ पर साइनाइडो तथा सबसे आगे या कह लें हम या जो ऑर्डर में सबसे ऊपर आ रहा है जो स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है वह है कार्बोनिल। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि विभिन्न जो लिगेंड्स हैं उनका भी स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में के आधार पर यहाँ पर इनका वरीयता क्रम बनाया गया है। तो जब वहाँ पर कंपाउंड में या कॉम्प्लेक्स में जब स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड उपस्थित होता है तो उस समय जो विपाटन है टी टू जी और ई जी के मध्य जो विपाटन है वो अधिक होता है, जबकि जब वीक फील्ड लिगेंड उपस्थित होते हैं तो उस समय टी टू जी और ई जी जो ऑर्बिटल्स हैं उनके बीच जो गैप ज़्यादा होता है, यानी कि उसमें विपाटन अधिक होता है। इसके बाद हम देखें कि जो कॉम्प्लेक्स की प्रकृति है वह भी यहाँ पर क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी को प्रभावित करती है। जैसे कि यहाँ पर हम देख रहे हैं ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स जो अष्टफलकीय संकुल होते हैं। हम जानते हैं कि यहाँ पर लिगेंड्स की संख्या छः होती है और चूंकि लिगेंड्स छः होंगे तो वो जितने ज़्यादा लिगेंड होंगे उतने ज़्यादा वो केंद्रीय धातु परमाणु के ऑर्बिटलों को, उनके इलेक्ट्रॉनों को रिपल्सन, रिपल करेंगे और जितना ज़्यादा रिपल्सन होगा उतना ज़्यादा यहाँ पर जो गैप होगा टी टू जी और ई जी के बीच जो गैप होगा वो उतना ज़्यादा होता है। दूसरी ओर यदि हम टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्स को लें तो वहाँ पर हम देखेंगे कि जो स्प्लिटिंग होती है वो कम होती है क्योंकि यहाँ पर लिगेंड्स की संख्या चार ही होती है। इस प्रकार देखा गया है कि जो यदि हम टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस तथा यदि हम ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस के बीच यदि हम क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी की तुलना करें तो यहाँ पर डेल्टा टी यानी कि crystal field splitting energy in tetrahedral complexes ये बराबर होती है फोर बाई नाइन डेल्टा ऑक्टाहेड्रल के। तो इस तरह से यहाँ पर हम देख रहे हैं कि यदि हम इसको पॉइंट में लें तो ये लगभग जीरो पॉइंट फोर फाइव के बराबर आता है। यानी कि जो ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस होते हैं उनमें क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी का जो मान होता है वह टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस की तुलना में लगभग दुगना होता है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि जो क्रिस्टल क्षेत्र विपाटन है वह भिन्न-भिन्न कारकों पर निर्भर करता है। आइए अब हम देखते हैं कि अष्टफलकीय क्षेत्रों में तथा जो चतुष्फलकीय एवं वर्ग समतलीय संकुलों में क्रिस्टल क्षेत्र विपाटन किस प्रकार से होता है। आइए अब हम अष्टफलकीय संकुलों में क्रिस्टल क्षेत्र विपाटन किस प्रकार से होता है तथा इनमें विभिन्न ऑर्बिटलों में इलेक्ट्रॉनों की फिलिंग किस प्रकार से होती है इसे जानते हैं। जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, यह अष्टफलकीय संकुल संरचना है। यहाँ पर हम देखते हैं कि जो अष्टफलकीय संकुल होते हैं उनमें लिगेंड जो स्क्वायर प्लेन है उसके सभी एक्सिस पर, एक्सिस के कॉर्नर पर उपस्थित होते हैं। तो यहाँ पर हम देखें कि जो छह लिगेंड होंगे वो सभी एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस तथा जेड एक्सिस पर उपस्थित होते हैं। और इस तरह से उपस्थित होने पर यहाँ पर हम जानते हैं कि जो डी ऑर्बिटल के D x square Y square तथा डी जेड स्क्वायर लोब होते हैं वो भी इन्हीं एक्सिस पर उपस्थित होते हैं। इसलिए इन्हीं ऑर्बिटलों पर उपस्थित इलेक्ट्रॉन तथा लिगेंड के इलेक्ट्रॉनों के बीच रिपल्सन अधिक होगा और इस वजह से यहाँ पर जो डी स्क्वायर, डी एक्स का स्क्वायर, वाई का स्क्वायर तथा डी जेड का स्क्वायर जो ऑर्बिटलों का सेट है जिसे हम ईजी सेट कहेंगे, उसकी ऊर्जा जो बैरी सेंटर से अधिक हो जाएगी, जबकि बाकी के जो तीन लोब हैं और जो तीन ऑर्बिटलों के सेट हैं यानी कि जो टी टू जी सेट हैं जिसमें D X Y, D X Z तथा डी वाई जेड आते हैं, इनकी ऊर्जा बेरी सेंटर की ऊर्जा से नीचे चली जाएगी, यानी कि इनकी ऊर्जा कम हो जाएगी। इस स्थिति में हमने ये भी जाना कि जो डी ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस होते हैं वहाँ पर ये जो नीचे जाने वाली ऊर्जा है उसका मान minus zero point four delta octahedral के बराबर होता है तथा जो ऊपर वाले जो इजी सेट हैं उनकी ऊर्जा जो अधिक होती है वह 0.6 डेल्टा ऑक्टाहेड्रल की के बराबर इसकी ऊर्जा में वृद्धि होती है।
इस तरह से अब यहाँ पर जब इलेक्ट्रॉनों की फीलिंग होगी तो निश्चित रूप से जो इलेक्ट्रॉन होंगे वो सबसे पहले नीचे या कम ऊर्जा वाले ऑर्बिटलों में प्रवेश करेंगे। तो इस तरह से अब हम देखते हैं कि यहाँ पर जो अष्टफलकीय संकुलों में इस प्रकार का विपाटन होता है जिसमें कि ईजी सेट ऑफ ऑर्बिटल्स की ऊर्जा अधिक होती है तथा टी टू जी जो सेट ऑफ ऑर्बिटल्स हैं उनकी ऊर्जा कम होती है। तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉनों की फीलिंग किस प्रकार से होगी? सबसे पहले हम देखते हैं कि यदि हमारे पास डी वन कॉन्फ़िगरेशन है, जैसे कि हम थ्री डी श्रेणी में ले सकते हैं स्कैंडियम, है ना, स्कैंडियम का जो कॉन्फ़िगरेशन होता है उसमें उसके डी ऑर्बिटल में एक इलेक्ट्रॉन होता है। तो यहाँ पर दो कंडीशन हो सकती हैं, यदि हमारे पास वीक फील्ड लिगेंड हो और यदि हमारे पास स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड हो। यदि हमारे पास यहाँ पर हम देखें कि वीक फील्ड लिगेंड है तो भी इलेक्ट्रॉन पहले कम ऊर्जा वाले ऑर्बिटल में यानी कि टी टू जी ऑर्बिटल के में प्रवेश करेगा। और इस स्थिति में हम देखें कि जो हाइब्रिडाइजेशन होगा, क्योंकि यहाँ पर जो आंतरिक ऑर्बिटल डी ऑर्बिटल यहाँ पर उपस्थित है, इसलिए यहाँ पर जो संकरण की क्रिया संकरण होगा वह D two S P three प्रकार का होगा। साथ ही चूंकि यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन है और वह अयुग्मित है, इसलिए यहाँ पर जो, जो कॉम्प्लेक्स होगा वह उसे हम हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स कहेंगे। तो या तथा साथ ही क्योंकि यहाँ पर जो डी ऑर्बिटल है वो अंदर वाला जो inner N minus one D orbital खाली है और उसका उपयोग किया गया है, इसलिए हम इसे इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स कह सकते हैं। साथ ही साथ हम देखें क्योंकि यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन है अनपेयर्ड और इसलिए इसका जो मैग्नेटिक प्रॉपर्टी होगी वह यह पैरामैग्नेटिक कैरेक्टर का होगा। साथ ही अब हम देखें कि यहाँ पर कुल इस जो संकुल की क्रिस्टल फील्ड स्टेबलाइजेशन एनर्जी कितनी होगी, यानी कि इस संकुल का स्थायित्व कितना होगा। तो यहाँ पर चूंकि एक ही इलेक्ट्रॉन है और जो कि टी टू जी सेट में उपस्थित है, और यह एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर जो प्रत्येक इलेक्ट्रॉन होगा वो 0.4 डेल्टा ऑक्टाहेड्रल का स्थायित्व प्रदान करेगा। तो इस तरह से इस संकुल की जो क्रिस्टल फील्ड स्टेबलाइजेशन एनर्जी होगी वह होगी minus zero point four delta octahedral, या जिसे हम माइनस फोर डी क्यू भी कह सकते हैं। दूसरी ओर यदि हम देखें कि यहाँ पर स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है, तब भी हम यहाँ पर देखेंगे कि जो पहला इलेक्ट्रॉन होगा वह निम्न ऊर्जा में ही प्रवेश करेगा। तो इस प्रकार से हम देखें कि यहाँ पर डी वन यदि कॉन्फ़िगरेशन है तो वहाँ पर संकुल का जो संरचना होगी, कॉम्प्लेक्स होगा, वह दोनों में कॉन्फ़िगरेशन दोनों में एक बराबर होगा। इसके बाद हम देखते हैं यदि हमारे पास डी टू कॉन्फ़िगरेशन है तो उस समय भी यहाँ पर हम देखें कि दोनों में ही जो इलेक्ट्रॉन होंगे वो टी टू जी में ही प्रवेश करेंगे और इस स्थिति में भी जो दोनों में संकरण होगा, चाहे वीक फील्ड लिगेंड उपस्थित हो या फिर स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड उपस्थित हो, वहाँ पर भी संकरण D two S P three प्रकार का ही होगा, क्योंकि यहाँ पर N minus one D orbital अभी खाली हैं। और यहाँ पर जो क्योंकि दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे इसलिए ये हाई स्पिन संकुल होंगे और साथ ही साथ क्योंकि यहाँ पर N minus one D orbital का उपयोग हुआ है, इसे इसलिए इसे हम इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स कहेंगे। अब आती है यहाँ पर स्टेबलाइजेशन एनर्जी की। तो यहाँ पर चूंकि दो इलेक्ट्रॉन हैं इसलिए जो पहले की तुलना में एक इलेक्ट्रॉन की तुलना में स्टेबलाइजेशन एनर्जी दुगनी हो जाएगी। तो यहाँ पर हम इसका दो गुणा से गुणा कर देते हैं, minus zero point four into two, और इस तरह से ये हो जाएगा जीरो पॉइंट एट डेल्टा ऑक्टाहेड्रल, या फिर हम इसे कह सकते हैं माइनस एट डी क्यू के बराबर होगी। इसी तरह से जब डी थ्री कॉन्फ़िगरेशन होगा तब भी दोनों में समान विन्यास पाया जाएगा और इस स्थिति में यहाँ पर जो डी थ्री स्थिति में जब इलेक्ट्रॉन होंगे तो यहाँ पर क्रिस्टल फील्ड स्टेबलाइजेशन एनर्जी का मान बढ़ जाएगा और यहाँ पर इसका मान माइनस जीरो पॉइंट वन टू या माइनस ट्वेल्व डी क्यू के बराबर हो जाएगा। अब जब हमारे पास डी में डी ऑर्बिटल्स में चार इलेक्ट्रॉन उपस्थित हैं, यानी कि डी फोर कॉन्फ़िगरेशन यदि हमारे पास उपस्थित है, इस स्थिति में जो चौथा इलेक्ट्रॉन के दो संभावना, चौथा जो इलेक्ट्रॉन है उसके भरने की दो संभावनाएं हो सकती हैं। एक तो ये कि ये पहले से जो तीन इलेक्ट्रॉन टी टू जी में उपस्थित हैं उनमें जाकर पेयरिंग कर ले, या फिर ये ऊपर वाले जो उच्च ऊर्जा वाले जो EG set of electron set हैं, ऑर्बिटल्स हैं, उनमें ये जाकर प्रवेश करें। तो अब यहाँ पर यदि ये पेयरिंग करता है टी टू जी में तो उसके लिए पेयरिंग एनर्जी खर्च करनी, इलेक्ट्रॉन की पेयरिंग के लिए जो एनर्जी होगी वो खर्च करनी पड़ेगी। और यदि यह या, या यदि यह ऊपर ईजी सेट में जाता है तो वहाँ पर जो पेयरिंग एनर्जी है उसके खर्च से ये बच सकता है। लेकिन यहाँ पर इलेक्ट्रॉन टी टू जी में रहेगा या फिर ईजी में जाएगा, ये इस बात पर निर्भर करता है कि यहाँ पर जो डेल्टा ऑक्टाहेड्रल का मान कितना है, यानी कि क्रिस्टल फील्ड स्टेबलाइजेशन एनर्जी का मान कितना है तथा पेयरिंग एनर्जी का मान कितना है, यानी कि C F S T crystal field stabilization energy delta octahedral तथा पी के तुलनात्मक परिणाम पर यह निर्भर करेगा। और इस तरह से इसको निर्धारित करने के लिए हमें जो इसको निर्धारित करने का कार्य है वो लिगेंड के द्वारा किया जाएगा। अब यहाँ पर यदि जो लिगेंड है वीक फील्ड लिगेंड होगा तो कॉन्फ़िगरेशन अलग प्रकार से होगा और यदि स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड होगा तो कॉन्फ़िगरेशन अलग प्रकार से होगा। यदि हमारे पास डी फोर कॉन्फ़िगरेशन के लिए यदि वीक फील्ड लिगेंड है तो यहाँ पर हम देखें कि जब वीक फील्ड लिगेंड होगा तो जो स्प्लिटिंग होगी टी टू जी और ई जी के मध्य जो स्प्लिटिंग होगी वह ज़्यादा नहीं होगी और स्प्लिटिंग कम होने की वजह से जो चौथा इलेक्ट्रॉन है वह आसानी से ई जी ऑर्बिटलों में जंप कर जाएगा। और इस स्थिति में जब जो इलेक्ट्रॉन है, जो कॉन्फ़िगरेशन होगा वो टी टू जी में तीन इलेक्ट्रॉन होंगे तथा ई जी में एक इलेक्ट्रॉन होंगे। और इस स्थिति में हम देखें कि जो हाइब्रिडाइजेशन होगा, क्योंकि अब यहाँ पर ई जी सेट में एक इलेक्ट्रॉन पहुँच चुका है और अब यहाँ पर जो N minus one D orbital रिक्त नहीं है, इसलिए यहाँ पर जो हाइब्रिडाइजेशन होगा वो S P three D two प्रकार का हाइब्रिडाइजेशन होगा। साथ ही यहाँ पर क्योंकि अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन चार मौजूद हैं इसलिए ये हाई स्पिन संकुल होगा और साथ ही साथ क्योंकि इसमें बाहर वाले डी ऑर्बिटल का उपयोग हुआ है, आउटर जो शेल है उसके डी ऑर्बिटल का उपयोग हुआ है, इसलिए ये आउटर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स कहलाएगा। और यदि हम इसके लिए स्टेबलाइजेशन एनर्जी की गणना करें तो हम देखेंगे कि यहाँ पर जो तीन इलेक्ट्रॉन है वह नीचे टी टू जी में है और तो इनकी कुल ऊर्जा हो जाएगी three into minus zero point four और चूंकि एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर ऊपर ईजी सेट में मौजूद है और उसके लिए जो उसकी जो ऊर्जा है वह होगी जीरो पॉइंट सिक्स। तो इनको जब हम प्लस करते हैं तो हमें जो ऊर्जा प्राप्त होती है वो होती है माइनस ज़ीरो पॉइंट दूसरी ओर यदि यहाँ पर हमारे पास स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है तो स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड में हम देखेंगे कि यहाँ पर जो स्प्लिटिंग होगी टी टू जी और ई जी के मध्य वो अधिक होगी और इस तरह से यहाँ पर उसकी तुलना में जो पेयरिंग एनर्जी होगी उसका मान कम होगा।
एटीन।
तो इलेक्ट्रॉन टी टू जी से ई जी में न जाकर टी टू जी में पहले से उपस्थित जो इलेक्ट्रॉन है उनके साथ पेयरिंग कर लेगा। और इस तरह से यहाँ पर चूंकि अभी भी जो D orbital, inner orbital N minus one D orbital अभी भी रिक्त हैं, इसलिए यहाँ पर जो हाइब्रिडाइजेशन होगा वह होगा डी टू एस पी थ्री प्रकार का। साथ ही यहाँ पर हम देखें कि जो, अ, इलेक्ट्रॉन यहाँ पर अभी, अ, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन मौजूद है, इसलिए यह भी, अ, हाई स्पिन संकुल होगा, अ, लेकिन यहाँ पर जो, उम, ऑर्बिटल है वह आंतरिक कक्षक के डी ऑर्बिटल उपयोग में आए हुए हैं, इसलिए यह इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स होगा। इस तरह से हम देखें कि इनकी स्टेबलाइजेशन एनर्जी कितनी होगी, तो चूंकि यहाँ पर चारों, अ, इलेक्ट्रॉन अभी टी टू जी में उपस्थित हैं, इसलिए इनकी जो स्टेबलाइजेशन एनर्जी होगी वह minus, अ, zero point four into four, अ, यानी कि minus zero point one six, अ, delta octahedral के बराबर होगी। लेकिन चूंकि यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन की अभी पेयरिंग हुई है, इसलिए इसमें पेयरिंग एनर्जी भी जोड़नी होगी, यानी कि यहाँ पर जो कुल एनर्जी होगी वो minus sixteen D Q plus one P के बराबर होगी। इसी तरह से, अ, यदि हम देखें कि अब हमारे पास डी फाइव कॉन्फ़िगरेशन है, तो वहाँ पर, अ, इलेक्ट्रॉनों का वितरण किस प्रकार से होगा। डी फाइव कॉन्फ़िगरेशन में भी हम देखेंगे यदि लिगेंड वीक फील्ड लिगेंड है तो इस स्थिति में जो, अ, जो स्प्लिटिंग होगी वह कम होगी, यानी कि क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी का मान पेयरिंग एनर्जी की कंपेयर में कम होगा और इसलिए इलेक्ट्रॉन टी टू जी में जाकर पेयरिंग न करके यह ऊपर इजी सेट में चला जाएगा। और इस स्थिति में हम देखें कि जो कॉन्फ़िगरेशन होगा वह, अ, चूंकि यहाँ पर भी अभी, अ, N minus one D orbital रिक्त नहीं है, इसलिए जो, अ, हाइब्रिडाइजेशन होगा वह S P three D two के बराबर होगा। यहाँ पर, अ, पांच अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन मौजूद हैं, इसलिए यह, अ, हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स होगा। और चूंकि यहाँ पर भी जो डी ऑर्बिटल है वो बाहरी वाले शेल का उपयोग में आया है, इसलिए यह आउटर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स होगा। यदि हम इसकी crystal field stabilization energy count करें तो हम देखें कि जो तीन ऑर्बिटल, अ, तीन इलेक्ट्रॉन है वो टी टू जी में है, इसलिए यहाँ पर हो जाएगा जीरो पॉइंट फोर इंटू थ्री, यानी कि, और साथ ही साथ चूंकि दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पर ई जी में उपस्थित हैं तो ये हो जाएगा प्लस जीरो पॉइंट सिक्स इंटू टू। और इस तरह से जब हम इसे कैलकुलेट करेंगे तो प्लस और माइनस मिलाकर हमारे पास मिल जाएगा, अ, जीरो डेल्टा ऑक्टाहेड्रल, या हम कह सकते हैं जीरो डी क्यू। इसी तरह से अब यहाँ पर चूंकि पांच अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हैं, इसलिए यह पैरामैग्नेटिक, अ, नेचर का होगा।
दूसरी ओर यदि इस स्थिति में हमारे पास स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड उपस्थित है तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन ईजी में न जाकर टी टू जी में ही पेयरिंग करेगा और इस तरह से हमारे पास जो यहाँ पर हाइब्रिडाइजेशन होगा वह D two S P three प्रकार का होगा। और चूँकि यहाँ पर अभी भी एक इलेक्ट्रॉन इसके पास अनपेयर्ड है इसलिए यह भी हाई स्पिन संकुल होगा। साथ ही साथ क्योंकि यहाँ पर अभी भी N minus one D orbital present था और इसीलिए यहाँ पर जो कॉम्प्लेक्स होगा वह इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स कहलाएगा। साथ ही हम यहाँ पर क्रिस्टल फील्ड स्टेबलाइजेशन एनर्जी का काउंट करें तो ये हो जाएगा क्योंकि पाँच इलेक्ट्रॉन ये यहाँ पर टी टू जी में उपस्थित है, इसलिए कुल ऊर्जा हो जाएगी minus zero point four into five is equal to minus zero point two zero delta octahedral के बराबर होगी। और साथ ही साथ यहाँ पर क्योंकि दो इलेक्ट्रॉनों की पेयरिंग हो रही है इसलिए यहाँ पर जो इसे कैलकुलेट करेंगे तो ये हो जाएगा minus twenty D Q plus two P के बराबर होगी। इसी तरह से अब हम देखते हैं जब हमारे पास डी ऑर्बिटल में छः इलेक्ट्रॉन हैं तो यहाँ पर हम देखें कि जब वीक फील्ड लिगेंड होगा तो वहाँ पर भी हम देखें कि अब चूंकि सभी पांच ऑर्बिटल्स में टी टू जी के तीनों ऑर्बिटल्स में तथा ई जी के दोनों ऑर्बिटल्स में एक एक इलेक्ट्रॉन मौजूद हो गए हैं, तो अब यहाँ पर भी इलेक्ट्रॉनों की पेयरिंग शुरू होगी और जो छठा इलेक्ट्रॉन होगा वह ई टी टू जी में ही जाएगा। और इस तरह से यहाँ पर अब चूंकि N minus one D orbital रिक्त नहीं है इसलिए जो संकरण होगा वह S P three D two प्रकार का होगा। यहाँ पर अभी चार अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन उपस्थित हैं इसलिए जो यह अभी भी हाई स्पिन संकुल होगा और साथ ही साथ आउटर ऑर्बिटल कक्षक कहलाएगा। यहाँ पर यदि हम के इसकी स्टेबलाइजेशन एनर्जी काउंट करें तो हम देखें कि टी टू जी में चार इलेक्ट्रॉन मौजूद हैं तो इनकी ऊर्जा माइनस जीरो पॉइंट वन सिक्स हो जाएगी, या हम डी क्यू में यदि लें तो माइनस सिक्सटीन हो जाएगी और प्लस दो इलेक्ट्रॉन जो हैं वो ई जी में उपस्थित हैं तो उनकी ऊर्जा प्लस ट्वेल्व होगी। यदि टोटल करें तो minus sixteen plus twelve is equal to minus four D Q के बराबर ऊर्जा होगी। साथ ही साथ यहाँ पर प्लस वन पेयरिंग एनर्जी हमें खर्च करनी पड़ेगी। इसी तरह से यदि स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड होगा तो अब भी जो छठा इलेक्ट्रॉन यहाँ पर होगा वह टी टू जी में ही जाएगा और इलेक्ट्रॉनों की पेयरिंग होगी।
और इस तरह से यहाँ पर अभी भी क्योंकि n minus one D orbital रिक्त है, इसलिए यहाँ पर जो संकरण होगा वह D two S P three प्रकार का होगा। साथ ही साथ यहाँ पर हम देखें कि एक भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन मौजूद नहीं है, इसलिए ये जो कॉम्प्लेक्स होगा लो स्पिन कॉम्प्लेक्स कहलाएगा। और साथ ही साथ क्योंकि यहाँ पर अभी भी जो अंदर आंतरिक डी कक्षकों का उपयोग हुआ है, इसलिए ये इनर डी ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स होगा। साथ ही साथ क्योंकि यहाँ पर एक भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन मौजूद नहीं है, इसलिए इसका जो नेचर होगा वो डायमैग्नेटिक नेचर का होगा। साथ ही इसकी जो क्रिस्टल फील्ड स्टेबलाइजेशन एनर्जी होगी वह minus twenty four D Q plus three P के बराबर होगी। इसके बाद हम देखते हैं यदि डी ऑर्बिटल्स में सेवन इलेक्ट्रॉन्स उपस्थित हो, यानी कि डी सेवन कॉन्फ़िगरेशन यदि है तो तथा जो लिगेंड है वो वीक फील्ड लिगेंड है, तो हम यहाँ पर देखेंगे कि अभी भी जो, जो सातवां इलेक्ट्रॉन होगा वह भी टी टू जी में जाएगा और इलेक्ट्रॉनों की पेयरिंग होगी। और साथ ही साथ यहाँ पर जो संकरण होगा पुनः S P three D two प्रकार का होगा, यह हाई स्पिन संकुल होगा तथा आउटर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स कहलाएगा। इसमें चूंकि अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन मौजूद है इसलिए यह पैरामैग्नेटिक कैरेक्टर का होगा। साथ ही साथ इसमें जो क्रिस्टल फील्ड स्टेबलाइजेशन एनर्जी है, यहाँ पर हम देखें कि जो पांच इलेक्ट्रॉन नीचे टी टू जी में है तो इसलिए उनकी energy minus twenty D Q के बराबर हो जाएगी तथा ऊपर वाले जो दो इलेक्ट्रॉन हैं उनके लिए ये प्लस ट्वेल्व हो जाएगा और टोटल कैलकुलेट करने पर हमें minus eight D Q plus two P के बराबर एनर्जी प्राप्त होगी। इसी के साथ यदि हमारे पास जो लिगेंड है वो स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है तो उस समय यहाँ पर भी क्योंकि छः इलेक्ट्रॉनों के नीचे पेयरिंग हो चुके है, हो चुकी है, इसलिए सातवां इलेक्ट्रॉन अब यहाँ पर वह ई जी में जंप करेगा, ई जी में जाएगा। और इस तरह से यहाँ पर अब हम देख रहे हैं कि आंतरिक डी कक्षक उपस्थित नहीं है, इसलिए यहाँ पर जो संकरण होगा वह S P three D two प्रकार का ही होगा। यहाँ पर एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन मौजूद है इसलिए यह भी हाई स्पिन संकुल होगा, तो साथ ही साथ यह आउटर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स होगा। इसके अलावा हम देखें कि एक इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन मौजूद है इसलिए यह पैरामैग्नेटिक कैरेक्टर का होगा। साथ ही साथ यदि हम इसकी स्टेबलाइजेशन एनर्जी को काउंट करें तो यहाँ पर छः इलेक्ट्रॉन नीचे टी टू जी में उपस्थित हैं, इसलिए इसका मान होगा minus twenty four D Q के तथा एक इलेक्ट्रॉन ऊपर ई जी में उपस्थित है जिसका मान होगा plus six D Q D Q के बराबर। तो कैलकुलेट, टोटल कैलकुलेट करते हैं तो हमारे पास आएगा minus eighteen D Q plus three P energy. इस तरह से हम देखें कि जब हमारे पास अब एट, डी एट कॉन्फ़िगरेशन है तो उस समय भी हम देखेंगे कि जो वीक फील्ड लिगेंड हमारे पास है तो वहाँ पर भी इलेक्ट्रॉन जो होंगे नीचे टी टू जी में पहले यहाँ पर पेयरिंग हो जाएगी और उसके बाद जो आठवां इलेक्ट्रॉन होगा वह भी ई जी में प्रवेश करेगा। और इसके बाद यहाँ पर जो देखें जो संकरण होगा वह S P three D two प्रकार का होगा। यहाँ पर ये दो इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड मौजूद है, इसलिए ये हाई स्पिन संकुल होगा और साथ ही साथ ये यहाँ पर ये आउटर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स होगा। इसमें चूंकि दो इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड मौजूद हैं इसलिए ये पैरामैग्नेटिक कैरेक्टर का होगा और साथ ही साथ यहाँ पर जो क्रिस्टल फील्ड स्टेबलाइजेशन एनर्जी होगी वो नीचे के जो छः इलेक्ट्रॉनों की वजह से माइनस ट्वेंटी फोर डी क्यू के बराबर होगी तथा ऊपर दो इलेक्ट्रॉनों की वजह से ये plus six plus twelve D Q के बराबर होगी। और इस तरह से कैलकुलेट करेंगे तो हमारे पास मिलेगा is minus twenty four plus twelve is equal to minus twelve D Q plus three P के बराबर होगी। इसी तरह से यदि हम आ, हमारे पास स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है तो स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड होने पर भी यहाँ पर हम देखेंगे कि सेम कॉन्फ़िगरेशन हमको यहाँ पर दिखाई देता है, क्योंकि नीचे तो पेयरिंग यहाँ पर तीन तीन छः इलेक्ट्रॉनों की पहले ही हो चुकी है, तो यहाँ पर सातवां इलेक्ट्रॉन जब ईजी में गया है और आठवां इलेक्ट्रॉन भी ईजी में मौजूद होगा। तो इस तरह से हम देखें कि जब डी एट कॉन्फ़िगरेशन होता है तो उस समय चाहे हमारे पास वीक फील्ड लिगेंड हो या फिर स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड हो, दोनों तरफ समान इलेक्ट्रॉनों का वितरण होगा तथा जो यहाँ पर स्टेबलाइजेशन एनर्जी होगी वह भी दोनों में समान होगी। इसी तरह से हम देखेंगे कि अब जो यदि डी नाइन कॉन्फ़िगरेशन हो या डी टेन कॉन्फ़िगरेशन हो, वहाँ पर भी जो इलेक्ट्रॉनों का वितरण है समान होगा, संकरण भी समान प्रकार का होगा तथा इनके जो मैग्नेटिक प्रॉपर्टी होगी वह भी यहाँ पर समान प्रकार की होगी। डी नाइन में यदि हम स्टेबलाइजेशन एनर्जी देखें तो इसका मान होगा minus twenty four plus eighteen is equal to minus six D Q के बराबर होगी। आ, साथ ही साथ यहाँ पर चूंकि चार पेयर चार इलेक्ट्रॉनों की पेयरिंग हो चुकी है यहाँ पर, तो इसलिए यहाँ पर फोर पी को हमको ऐड करना होगा। इसी प्रकार से जब टी डी टेन कॉन्फ़िगरेशन होगा तो उस समय हम लिखेंगे minus twenty four plus twenty four हो जाएगा और यहाँ पर यानी कि zero D Q plus five P के बराबर स्टेबलाइजेशन एनर्जी होगी। तो इस तरह से हम देखते हैं कि जब अष्टफलकीय संकुलों में जब हम इलेक्ट्रॉनों का वितरण करते हैं तब इसमें यहाँ पर D one, D two, D three configuration तथा डी एट, डी नाइन और डी टेन कॉन्फ़िगरेशन, यहाँ पर चाहे लिगेंड वीक फील्ड लिगेंड हो या फिर स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड हो, वहाँ पर जो वितरण है एक समान होता है, संकरण भी एक समान होगा। लेकिन यहाँ पर जो अंतर होता है वह केवल D four, D five, D six और डी सेवन वाले कॉन्फ़िगरेशन में हमें अंतर दिखाई देता है। तो इस तरह से हमने अष्टफलकीय संकुलों में ये भिन्न-भिन्न प्रकार के संकुल होंगे जिनमें डी ऑर्बिटलों में इलेक्ट्रॉनों की संख्या भिन्न-भिन्न होगी। उसके अनुसार हम यहाँ पर विभिन्न प्रकार के संकुलों के लिए उनकी किस प्रकार का संकरण होगा, उनका मैग्नेटिक कैरेक्टर किस प्रकार से होगा, ये किस प्रकार के संकुल होंगे तथा इनकी स्टेबलाइजेशन एनर्जी किस प्रकार से होगी, इसकी गणना कर सकते हैं। इसके बाद हम देखते हैं चतुष्फलकीय संकुलों में क्रिस्टल क्षेत्र विपाटन किस प्रकार से होता है।